एक बार सोच करके देखो, म्यूजिक एआई जनरेट करेगा, विजुअल्स एआई जनरेट करेगा। आप कुर्सी पर बैठे हो, आप सबको एक जगह ला करके जोड़ दो, उसे पैसे कमाने वाली मशीन बना दो एंड आप बैठ के मजे लेते रहो, वो आपको लाइफ टाइम तक पैसा कमा करके देता रहेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं पहले आपको बताता हूँ कि आप लोग सीखने क्या वाले हो। तो सबसे पहला चीज कि आज हम लोग एआई म्यूजिक चैनल के बारे में सीखेंगे। तो एआई म्यूजिक चैनल की खास बात क्या है कि music channel life time earning देता है। एंड दूसरा खास बात यह है कि आप एआई की मदद से आज 2024 में बहुत आसानी से एक म्यूजिक चैनल चला सकते हो। और वही चीज आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को A to Z process बताया हूं। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले सीखेंगे कि एआई म्यूजिक चैनल के लिए चैनल कस्टमाइजेशन कैसे करें एंड उसके बाद दूसरे नंबर में हम लोग सीखेंगे यूट्यूब चैनल की सेटिंग कैसे करें एंड तीसरे नंबर में हम लोग सीखेंगे सॉन्ग क्रिएशन, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस एआई का इस्तेमाल करके आप लोगों को सॉन्ग बनाना है एंड कैसे बनाना है, पूरा A to Z process. And उसके बाद साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि कैसे आप लोग विजुअल्स को क्रिएट कर सकते हो एआई की मदद से एंड एंड में बताऊंगा मैं आप लोग कि कैसे आप लोग कैपकट का इस्तेमाल करके सभी चीजों को ऐड करके उसे पैसे कमाने की मशीन बना सकते हो। इसलिए इस वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, एक YouTube channel बनाना तो बहुत आसान है, लेकिन उस चैनल को पूरे तरीके से म्यूजिक के लिए कस्टमाइज करना बहुत मुश्किल। लेकिन ये कुछ भी मुश्किल नहीं है जब आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हो। तो आपका सबसे पहला कठिन काम ये होगा कि आप अपने चैनल के लिए एक बेस्ट नेम फाइंड करो। तो उसे फाइंड करने के लिए आज मैं आप लोगों को दो तरीका बताता हूँ। सबसे पहले आना है यूट्यूब पे एंड अपने चैनल से रिलेटेड जिस प्रकार का भी आप अपना चैनल का नाम रखना चाहते हो उसे आपको सर्च कर लेना है यूट्यूब पे। जैसे मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ अपने चैनल से रिलेटेड म्यूजिक चैनल, मतलब एआई म्यूजिक चैनल, एंड इसे फिल्टर कर देना है चैनल के लिए। जब आप ऐसा करोगे तो आप लोगों के पास बहुत सारे चैनल्स ही आ जाएंगे। तो आप लोग यहाँ से छोटे चैनल्स को कॉपी कर सकते हो जिसने अभी अभी बनाया हुआ है और काम करना छोड़ दिया है। और अगर आप लोगों को पसंद आ जाता है कोई भी नेम तो आप उसी नेम से अपने चैनल को बना सकते हो, बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप ही का चैनल ऊपर में रैंक कर जाएगा। या अगर आप चाहते हो कि मैं यहाँ से किसी चैनल को कॉपी ना करके अपना खुद का नेम सेलेक्ट करूं तो आप यहाँ से सिर्फ आइडिया ले सकते हो। आप लोगों को यहाँ पे हजारों चैनल्स मिल जाएंगे। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि आपको चैट जीपीटी मदद करेगा यूट्यूब चैनल का नाम सेलेक्ट करने के लिए। दोस्तों चैट जीपीटी के ऊपर मैंने बहुत टाइम दिया जिससे मेरे को बेस्ट नेम फाइंड हुआ मेरे हिसाब से। आपको कैसा लगता है मैं नहीं जानता, आप अपने चैनल का नाम अपने हिसाब से रखिएगा। चलिए अब आपको अपने चैनल का नेम चेंज करना है, तो उसके लिए आप अपने चैनल को क्रोम ब्राउजर में लॉगिन कर लो। यहाँ पर देख सकते हो मैंने लॉगिन कर लिया है। अगर आपका हैंडल अवेलेबल रहेगा तो ग्रीन टिक रहेगा, अगर नहीं अवेलेबल रहेगा तो यहाँ पर रेड हो जाएगा। अब चलिए आप लोगों को यहाँ पर अपने हैंडल को सिलेक्ट कर लेना है और साथ ही साथ आपको अपने यूट्यूब चैनल का नेम भी चेंज कर लेना है।
अब यहाँ पर अपने चैनल को पब्लिश कर देना है, मतलब आपका नेम अब चेंज हो चुका है। एंड दोस्तों अब बारी है अपने चैनल के लिए एक अट्रैक्टिव बायो जनरेट करने का। तो उसके लिए भी मैं ChatGPT का इस्तेमाल करने वाला हूँ। आपको सारा प्रॉम्प्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग कॉपी कर लेना। मैं इसे फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। अब यहाँ पर जनरेट किए गए बायो को कॉपी कर लेना है एंड कॉपी करने के बाद आपको अपने चैनल पे आना है एंड डिस्क्रिप्शन में इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद सिंपली आपको कोने में पब्लिश का बटन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करके अपने चैनल को पब्लिश कर देना है। दोस्तों अब आपका चैनल तो पब्लिश हो गया, लेकिन अभी तक आपके चैनल की ब्रांडिंग नहीं है। उसे करने के लिए आपको अपने चैनल के लिए एक बेस्ट लोगो और बैनर बना लेना है, जिसे बनाने के लिए आप किसी भी टूल का इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने अपने चैनल के लिए लोगो और बैनर बनाने के लिए कैनवा का यूज किया है, जो कि अभी आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। अगर आप लोगों के पास ऑलरेडी अपने चैनल के लिए लोगो और बैनर है तो आपको यहाँ पर सिंपली आ जाना है अपने चैनल के ब्रांडिंग में, और अब आपको यहाँ पर लोगो को यहाँ पे दो जगह लगा देना है, एक जगह यहाँ पे और एक जगह यहाँ पे, एंड अपने बैनर को इस जगह पे लगा देना है। चलिए मैं इसे भी फास्ट फॉरवर्ड में लगा लेता हूँ। तो दोस्तों अब मैंने सब कुछ ऐड कर लिया। पहले चैनल कुछ इस प्रकार का दिखता था एंड अब चैनल का लुक कुछ इस प्रकार का हो चुका है। एंड दोस्तों अब हम लोग बढ़ते हैं चैनल के नेक्स्ट सेटिंग की ओर, जो कि है लेआउट। इसे अच्छे तरीके से कस्टमाइज करना आप लोगों के लिए बेहद ही जरूरी है। इसी से आपके ऑडियंस को पता चलता है कि आपके चैनल में कितना दम है। तो उसे ऐड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर ऐड के ऊपर क्लिक कर देना है और उसके बाद अपने चैनल पर अपलोड किए गए बेस्ट वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है, जो आपके चैनल के लिए बेस्ट हो और ऑडियंस के लिए भी। तो मैं यहाँ पर एक को सेलेक्ट कर लेता हूँ। एंड अब आपको यहाँ पर एक फीचर वीडियो भी ऐड कर देना है। एंड अब यहाँ पे आपको दिखेगा फॉर you tab, इसको आपको यहाँ पर इनेबल कर देना है। इनेबल करने से आपके चैनल पर एक टैब दिखेगा, जो मैं आपको अपने चैनल पे दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो, जब आप इस चैनल पे आओगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा फॉर you tab. यहाँ पर फॉर you tab में कुछ वीडियो दिखेगा जो ऑडियंस के इंटरेस्ट के हिसाब से यूट्यूब छांट करके यहाँ पे प्रस्तुत करता है, ताकि लोग आए तो वहां पर कुछ वीडियो को देखे। तो दोस्तों आपको यहां पर इसको इनेबल कर देना है एंड यहां पे कुछ सेक्शंस ऐड कर देना है। जैसे वीडियोज में यहां पर 4 वीडियो मेरा ऐड हो चुका है। अगर आप लोग और ऐड करना चाहते हो जैसे पॉपुलर वीडियो, तो यहाँ पर पॉपुलर वीडियो आप लोगों को यहाँ पर ऐड कर देना है। एंड अब सिंपली आपको इतना करने के बाद पब्लिश कर देना है। कॉन्ग्रेचुलेसन, अब आपने अपने चैनल के लेआउट को भी चेंज कर दिया है। यहाँ पर देख सकते हो, मैं इस चैनल का लेआउट अभी आप लोगों को दिखाता हूँ। तो अभी देख सकते हो चैनल का लेआउट कुछ इस प्रकार का हो चुका है। चलिए अब मैं यहाँ पर आपको चैनल के कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में बताता हूँ, जो आप लोगों को इनेबल करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका चैनल जल्द से जल्द ग्रो होगा। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर कोने में सेटिंग का आइकन दिख रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का पेज दिखेगा। यहाँ पे चैनल में चले जाना है। चैनल्स में आने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मैं इंडिया से हूँ तो मैं इंडिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ।
एंड यहाँ पर जितने भी टैग्स मैंने अपलोड किए हैं जो मेरे चैनल के लिए बेस्ट है, आप लोग भी मेरे चैनल का कॉपी कर सकते हो। या अगर आप लोग न्यू टैग ऐड करना चाहते हो तो सिंपली आपको आना है रैपिड टैग पे एंड अपने चैनल से रिलेटेड एक टैग यहाँ पे टाइप कर देना है, मतलब कीवर्ड। एंड उसके बाद यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपके पास यहाँ पर बहुत सारे कीवर्ड मिल जाएंगे। यहाँ से आप लोग इसे कॉपी कर सकते हो, एग्री के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर कॉपी कर सकते हो। तो सिंपली हम यहाँ पर रहने देते हैं, जो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है उसे ही रहने देते हैं। एंड अब आपको यहाँ पर एडवांस सेटिंग में आ जाना है। एडवांस सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर दिखेगा ऑडियंस। ऑडियंस में आपको यहाँ पर no set this channel as not made for kids, यहाँ पे आपको टिक कर देना है ताकि आपके चैनल पर महंगे एड चले। एंड उसके बाद अब आपको यहाँ पर फीचर एलिजिबिलिटी में आ जाना है एंड यहाँ पर ये तीनों चीजों को इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के लिए आप लोग यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हो, बहुत सारे वीडियोज पड़े हैं। चलिए अब हम सिंपली यहाँ पर सेव कर देते हैं इसे। एंड उसके बाद फिर से हमें सेटिंग में चलना है एंड अपलोड बाय डिफॉल्ट में आना है। अपलोड बाय डिफॉल्ट में आने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको टाइटल दिखेगा। टाइटल में आप अपने चैनल का नेम लिख दीजिएगा हैशटैग के साथ। एंड यहाँ पर न्यू AI song, मेरा चैनल AI related है तो हम यहाँ पर AI song लिख दिया। आप अपने चैनल के हिसाब से, मतलब सॉन्ग के हिसाब से कुछ टाइटल ऐड कर दीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन लिखने के लिए आप मेरे ही चैनल पर जा सकते हो, चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं फिर से बोल रहा हूँ, उसे कॉपी करके अपने चैनल के लिए अपलोड बाय डिफॉल्ट में यहाँ पे ऐड कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको दिखेगा विजिबिलिटी, यहाँ पर पब्लिक प्राइवेट अनलिस्ट, यहाँ पर आपको अनलिस्ट कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको टैग्स दिखेगा, जो टैग्स आपने अपने चैनल के कीवर्ड में ऐड किया था वही टैग्स आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। और यहाँ पर कुछ कम टैग्स ऐड करना है ताकि जब आप वीडियो को अपलोड करो तो उस वीडियो के हिसाब से फिर से इसमें आप कुछ टैग ऐड कर पाओ। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेव के ऊपर क्लिक करके सेव कर देना है। तो फाइनली अब आपका चैनल रेडी हो चुका है एक वीडियो को वायरल करने के लिए। तो चलिए अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि कैसे आप लोग AI का इस्तेमाल करके म्यूजिक और साथ ही साथ वीडियो जनरेट कर सकते हो। तो सॉन्ग जनरेट करने के लिए जिस AI tool का मैं यूज करने वाला हूं अपने चैनल के लिए, उसका नाम है सुनो AI। कैसे आप लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हो, चलिए मैं आप लोगों को पूरा डिटेल बताता हूं। तो सिंपली आप लोगों को आ जाना है क्रोम में एंड यहां पर सर्च कर लेना है आप लोगों को सुनो AI। जैसे ही आप सर्च करोगे तो आप लोगों के पास ये वेबसाइट दिखेगा, इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सिंपली आप लोगों के पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर सिंपली आप लोगों को मेक अ सॉन्ग के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर सिंपली आपको क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप लोगों के पास ये तीन ऑप्शन दिखाई देगा, डिस्कॉर्ड, गूगल एंड बिंग। यहाँ पर आप लोगों को गूगल के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको अपना ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना है जिस ईमेल आईडी से आप सुनो AI के ऊपर अकाउंट बनाना चाहते हो। अब कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है।
एंड दोस्तों अब आपका अकाउंट बनके रेडी हो चुका है। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप यहां पर सॉन्ग जनरेट कर सकते हो। तो उसके लिए यहां पर आप एक बॉक्स दिख रहा होगा, इस बॉक्स में आपको सॉन्ग का टाइटल डालना है एंड साथ ही साथ कुछ लिरिक्स भी ऐड कर देना है। मैं फटाक से ऐड कर देता हूँ। लिरिक्स को ऐड करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि दो सॉन्ग यहाँ पर जनरेट हो रहा है। आपको यहाँ पर 50 क्रेडिट डेली मिलता है। आप लोग डेली 10 सॉन्ग क्रिएट कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। यहाँ पर देख सकते हो मेरा दो सॉन्ग बन के रेडी हो चुका है। चलिए मैं आप लोगों के सामने इसे प्ले करके दिखाता हूँ।
हेलो करते हो कब बंदी मिलती है, मेरे लतों पे निगाहें सब तुम पे है गए। पीछे घूमते हो मुझे पक्का कुछ पता है, पर मेरी एंट्री पे सबका दिल टूट जाता है। पीछे घूमते हो, पीछे घूमते हो, मुझे समझ नहीं आता क्यों पीछे घूमते हो।
बहुत अच्छे से जनरेट हुआ है। अगर आप लोगों को ये सॉन्ग पसंद नहीं आता है तो सिंपली आप लोगों को यहाँ पर टेक्स्ट में कुछ और एडिट करना है। जैसे आप लोगों को यहाँ पर सुना होगा हाय हेलो करते हो मेरे पीछे घूमते हो, और यहाँ पर इसके नीचे और कुछ ऐड कर लेना है ताकि आपका सॉन्ग थोड़ा लंबा बने। तो अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ अपना पुराना सॉन्ग जो मैंने जनरेट किया हुआ है। तो अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने बहुत सारे सॉन्ग यहाँ पर जनरेट किए हुए हैं, जिसको मैंने लाइक करके रखा हुआ है वो सॉन्ग अच्छा है यूट्यूब पर अपलोड करने के लिए। मतलब इतने सारे सॉन्ग मैंने जनरेट किए हुए हैं यूट्यूब पे अपलोड करने के लिए, लेकिन सारा सॉन्ग बेकार है। जो जो मैंने यहाँ पर लाइक करके रखा हुआ है वही सॉन्ग सिर्फ बेस्ट है। तो आप लोगों को यहाँ पे डरने की ज़रूरत नहीं है, ये फ्री में है। आप लोगों को 3-4 ईमेल आईडी से अकाउंट बना लेना है और जब तक फ्री है तब तक आप मज़े उठा लो यार, अपने चैनल को ग्रो कर लो। एंड बाद में ये फिर से पेड हो जाएगा तो आप लोग फिर डोमो AI की तरफ भोगते रहना कि वीडियो मेरा कन्वर्ट नहीं होता है, ये नहीं होता है, फलना नहीं होता है। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे को यहाँ पर अभी 20 क्रेडिट इस AI tool में भी बचा हुआ है, मतलब इस अकाउंट में भी बचा हुआ है। तो अब सिंपली मैं आपको पहले सॉन्ग सुना करके दिखाता हूँ।
तूने छोड़ दिया मुझको बिना पूछे, ऐसा क्यों किया बता रे किया, ऐसा क्यों किया।
उन्होंने सैड सॉन्ग बना करके दिया हुआ है जो भी है, लेकिन इसका म्यूजिक बहुत मस्त लगता है सुनने में, जो कि रात में लोग सोने के समय या फिर काम करने के समय सुनते हैं या फिर कहीं पार्क वगैरह में बैठे हुए रहते हैं तो सुनते हैं अकेले। तो अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इस साइड में जो भी मैंने टेक्स्ट दिया था यहाँ पर दिख रहा होगा आपको। एंड इस टेक्स्ट के हिसाब से इस AI tool ने मेरे को इतना बड़ा सॉन्ग लिख करके दिया और जनरेट करके दिया। अगर आप लोग इस सॉन्ग को डाउनलोड करना चाहते हो तो सिंपली इस 3 डॉट पे क्लिक करो एंड यहाँ पर आप लोग को डाउनलोड दिखेगा एंड इस ऑडियो के ऊपर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। मेरा ये ऑडियो ऑलरेडी डाउनलोड है, लेकिन फिर भी आपको कन्फर्मेशन के लिए डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। देख सकते हो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, इसे प्ले करके भी सुना देता हूँ।
तूने छोड़ दिया मुझको बिना पूछे।
एंड दोस्तों अब आपका यहाँ पे सारा काम हो चुका है, चैनल कस्टमाइज हो चुका है, बैनर वगैरह लग चुका है, एआई सॉन्ग भी जनरेट हो चुका है। अब बारी है सॉन्ग में जान देने की, जो कि है वीडियो। अगर आप लोग वीडियो का इस्तेमाल नहीं करते हो छोटे छोटे सॉन्ग में तो आपके सॉन्ग चलने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। लेकिन एआई है, एआई से आप हर चीज़ कर सकते हो, तो आपको टेंशन लेना ही क्यों भाई। चलिए मैं आप लोगों को सब कुछ बताऊंगा पूरा स्टेप बाय स्टेप, तो आप लोग इस वीडियो को स्किप नहीं करना। पार्ट वाइज इस वीडियो को डिवाइड किया गया है, तो आप लोग पार्ट वाइज देख सकते हो। जिस भी पार्ट को जानते हो तो उस पार्ट को एक क्लिक में स्किप कर सकते हो यूजिंग डिस्क्रिप्शन। तो चलिए यहाँ पर सिंपली आप लोगों को सर्च कर लेना है पिका लैब्स। यहाँ पर देख सकते हो पिका लैब्स पे मैंने पहले ही अकाउंट बना लिया है। यहाँ पर आप लोगों को आना है एंड my library के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हो आपके सामने मैंने इतने सारे वीडियोज वगैरह जनरेट किए हुए हैं जो आप लोगों को यूट्यूब पे भी मिलेगा भाई। यहाँ पर देख सकते हो कितना स्मूथ तरीके से इन्होंने वीडियो को जनरेट करके दिया हुआ है। एंड दोस्तों अब आपको यहाँ पर एक बॉक्स दिख रहा होगा, इस बॉक्स में आपको अपने सॉन्ग के रिलेटेड प्रॉम्प्ट डालना है। तो अब सिंपली आप लोगों को यहाँ पे स्टार के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर वीडियो जनरेट होता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पर your video will start generating soon, मतलब बहुत जल्द आपका वीडियो जो है जनरेट किया जाएगा। आप लोगों को थोड़ा देर वेट करना है। दोस्तों यहाँ पर मैंने एक दूसरा प्रॉम्प्ट भी डाल दिया था, जिस कारण से दो वीडियो जनरेट हो रहा है। आपको यहाँ पर ये जो परसेंटेज में दिख रहा है, ये आपके सामने जो मैंने प्रॉम्प्ट दिया था वो वीडियो जनरेट हो रहा है। ये बहुत जल्द जनरेट हो जाएगा। चलिए मैं इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो कि वीडियो बन के रेडी हो गया है। तो सिंपली आपको क्या करना है कि इस वीडियो को अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करो और डाउनलोड कर लो। यहाँ पर देख सकते हो वीडियो डाउनलोड हो चुका है। चलिए मैं इसे पहले आप लोगों के सामने प्ले करके दिखाता हूँ फुल स्क्रीन में। क्या हिला डाला ना। एंड दोस्तों इसी प्रकार से आपको अपने सॉन्ग के लिए बहुत सारे वीडियोज को जनरेट कर लेना है। एंड दोस्तों अब आप पहुंच चुके हो इस वीडियो के फाइनल पार्ट में, जहां पर आप सीखोगे कि सॉन्ग और विजुअल्स को ऐड करके एक पूरे तरीके से सॉन्ग कैसे क्रिएट करते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको कैपकट ओपन कर लेना है। कैपकट ओपन करने के बाद आपको सारे रॉ मटेरियल इंपोर्ट कर लेने हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर कर लिया हूँ। एंड उसके बाद सबसे पहले आपको अपने सॉन्ग को यहाँ पर टाइमलाइन पे ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद सिंपली आपको कोई एक विजुअल्स ऐड कर लेना है, जैसे मैंने यहाँ पर इसको ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद इसको ही कॉपी कर लेना है आपको। कॉपी करने के बाद फिर से पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह ले आना है यहाँ पर। एंड इधर लाने के बाद सिंपली इसको सेलेक्ट करके इसे रिवर्स कर देना है। जो 3 सेकेंड और 4 सेकेंड की वीडियो क्लिप रहेगी उसे रिवर्स कर देने के बाद अब ये 8 सेकेंड की बन चुकी है, मतलब ये 4 सेकेंड और ये 4 सेकेंड। मैं इसे अब आपके सामने प्ले करके दिखाता हूँ।
तूने छोड़ दिया मुझको बिना पूछे।
एंड दोस्तों इसी प्रकार से आपको और भी विजुअल्स टाइमलाइन पे ऐड करके रिवर्स करके थोड़ा वीडियो को लॉन्ग कर लेना है। मैं इसे फास्ट फॉरवर्ड से कर लेता हूँ।
एंड दोस्तों सारे विजुअल्स को ऐड करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, इस ट्रांजैक्शन में आ जाना है एंड दो क्लिप छोड़ करके यहाँ पर तीसरे क्लिप के एडिक्शन में आपको एक इफेक्ट लगाना है, मतलब ट्रांजैक्शन, और इसे थोड़ा सा बड़ा कर देना है। एंड अब मैं आपके सामने इसे चला करके दिखा देता हूँ।
पूछे ऐसा क्यों किया बता रे किया, ऐसा क्यों
मस्त। अब क्या करना है, इसी प्रकार से आपको दो दो क्लिप छोड़ करके हर एक क्लिप के एंड में ट्रांजैक्शन लगा देने हैं। एंड इतना करने के बाद सिंपली आपको इसी वीडियो को फिर से कॉपी करना है, सारे को सेलेक्ट करके एंड यहाँ पर फिर से पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे ये आ जाएगा एंड यहाँ पर फिर से जो एडिक्शन हुआ इसमें आपको एक ट्रांजैक्शन लगा देना है। एंड इसी तरह से पूरे सॉन्ग में आपको वीडियो ऐड कर लेना है।
तूने छोड़ दिया,
एंड दोस्तों अब आपको यहाँ पर कोने में एक लोगो दिख रहा है, इसको रिमूव कैसे करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। अपने चैनल का लोगो सिंपली यहाँ पर आपको इंपोर्ट कर देना है एंड इंपोर्ट करने के बाद आपको सिंपली टाइमलाइन के एंड तक कर देना है एंड इसे छोटा करके यहाँ पर ऐड कर देना है। इतना करने के बाद आपका वीडियो फाइनली रेडी हो चुका है। अब इसे एक्सपोर्ट कर लें। मैं आपको एक्सपोर्ट किए गए वीडियो दिखाता हूँ।
तूने छोड़ दिया मुझको बिना पूछे, ऐसा क्यों किया बता रे किया, ऐसा क्यों किया। मेरे दिल ने पूछा है तुझसे, क्यों किया तूने मुझको रोका दिया। दिल की धड़कन थम गई, ओ, तन्हाई में मुझको तुझसे जुदा किया। दिल की आग भड़क गई, ऐसा क्यों किया तूने मुझको छुड़ा दिया। ओ हो तन्हाई ने रो दिया।
एंड दोस्तों अगर आप लोग किसी पॉडकास्ट को शॉर्ट वीडियो में कन्वर्ट करके यूट्यूब पर अपलोड करके ग्रो होना चाहते हो तो आप लोग इस वीडियो को देख सकते हो। एंड अगर आप लोग फेक फैक्ट वीडियो बना करके अपने चैनल को ग्रो करना चाहते हो तो कमेंट करो, उसके ऊपर भी वीडियो बहुत जल्द आ जाएगी। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।